अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, हम कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं poem Wind on the Hill. आज हम करेंगे Silent letters. Silent letters क्या होते हैं, इनकी डेफिनेशन क्या होती है। मैंने पहली वीडियो के लिंक में आ, वीडियो लिंक दिया हुआ है जिसमें Silent letters के बारे में आपको डिटेल में बताया। उम्मीद है आपने वो वीडियो देख ली होगी। मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ, Silent letters English में उन लेटर्स को कहते हैं जो स्पेलिंग में तो लिखे जाते हैं लेकिन उनकी साउंड नहीं आती। हम आगे इसको मज़ीद देखेंगे जब मिसालें तो हमें मज़ीद वजाहत हो जाएगी। जैसे है I write poems about nature. मैं पोएम्स कहते हैं नज़मों को, राइट लिखना, अबाउट नेचर, मैं फितरत के बारे में नज़में लिखता हूँ। अब आप देखें राइट के स्पेलिंग में पे गौर करें कि राइट में हम डब्ल्यू तो लिखा हुआ है लेकिन इसको बोलते नहीं है जब हम प्रोनाउंस करते हैं, तो इसमें राइट जो है वो साइलेंट लेटर है। नेक्स्ट सेंटेंस है this watch is ten minutes fast. This watch, ये घड़ी दस मिनट तेज है। अब आप वॉच पे गौर करें, वॉच में हम लिखने में W A T C H लिखते हैं लेकिन बोलने में टी की साउंड नहीं आती, तो इस सेंटेंस में वॉच में टी जो है वो साइलेंट लेटर है। I love to climb trees when I was a kid. मुझे दरख्तों पे चढ़ना पसंद है जब मैं एक बच्चा था। अब आप क्लाइंब कहते हैं ऊपर चढ़ना, तो आप क्लाइंब पे गौर करें, हम इसमें बी जो है उसकी साउंड नहीं निकालते, तो B is a silent word letter. फिर है Maryam heard a knock at the door. Knock कहते हैं दरवाजा खटखटाने को। मरियम ने दरवाजे पे खटखटाहट सुनी। अब आप नॉक को गौर से देखें तो हम नौ नून की आवाज निकाल रहे हैं, इसमें लेटर के जो है वो साइलेंट है। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस है, तो ये हमें पता चल गया। अब हम write the given words in the correct column according to the silent letters. ये आपके सामने कुछ वर्ड्स रखती हूँ जिनमें Silent letters हैं, जैसे कॉम्ब। कॉम्ब English में कंघी को कहते हैं। अब कॉम्ब में बी साइलेंट है। फिर है रैपर। रैपर में जब हम कोई चीज़ खाते हैं, चॉकलेट या टॉफ़ी वगैरह, तो उसका जो कवर होता है उसको रैपर कहते हैं। आप देखिए रैपर जो है वो आ र से शुरू हो रहा है लेकिन लिखने में डब्ल्यू से लिखते हैं, तो डब्ल्यू जो है वो साइलेंट लेटर लेटर है।
तो आप चॉकलेट और क्रिस्प खा के रैपर को हमेशा डस्टबिन में फेंकें। फिर है क्रम्ब। क्रम्ब जब कोई भी चीज़ जैसे बिस्किट तोड़ते हैं तो उसके साथ थोड़ा सा चूरा भी गिर जाता है तो उस चूरे को क्रम कहते हैं। तो इसमें भी बी साइलेंट लेटर है। फिर है थम हमारा अंगूठा जो है इसको English में थम कहते हैं और इसमें भी बी जो है वो साइलेंट है। फिर है विसल, सीटी को विसल कहते हैं, विसल में टी साइलेंट है। और इसी तरह नी, जो हमारा घुटना है इसको नी कहते हैं English में। इसमें आप देख रहे हैं लिखने में के से शुरू होता है लेकिन इसमें के साइलेंट है। फिर है रॉन्ग, कोई भी चीज़ जो गलत करें उसको रॉन्ग कहते हैं, तो रॉन्ग में डब्ल्यू जो है वो साइलेंट है। फिर है निटिंग, बुनने को निटिंग कहते हैं, इसमें के साइलेंट है। रिंकल, सिलवटें जो पड़ जाती हैं उनको रिंकल कहते हैं। आप देखें इसमें भी डब्ल्यू जो है वो साइलेंट है। फिर है लिसन, लिसन कहते हैं सुनने को, इस हम कानों से सुनते हैं और इसमें टी साइलेंट है। फिर है नॉलेज, नॉलेज कहते हैं किसी चीज़ को सीखने से, इल्म हासिल करने से, तजर्बा से, चीज़ों को तजज़िया करने की सलाहियत, ये सारी नॉलेज में, इल्म में आती हैं। इसमें के जो है वो साइलेंट है। कासल, कासल किसी किले को कहते हैं, इसमें टी साइलेंट है। अब हम इनको जो है वो arrange silent K, silent W, silent B और साइलेंट टी के अल्फाज के साथ। तो आप देखें नी, निटिंग और नॉलेज, इसमें के साइलेंट है। रैपर, रिंकल और रॉन्ग में डब्ल्यू साइलेंट है। कॉम, क्रम और थंब में बी साइलेंट है और विसल, लिसन और कासल में टी साइलेंट है। तो इससे ये पता चलता है कि Silent letters स्पेलिंग के शुरू में भी आ सकते हैं, बीच में भी आ सकते हैं और आखिर में भी आ सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप Urdu पढ़ना सीख रहे हैं, English पढ़ना सीख रहे हैं, तो जो असल इल्म है वो कुरान मजीद में है। कुरान मजीद को तर्जमे के साथ पढ़ें, हमें पता चले हमें अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, इस दुनिया में हम किस लिए आए हैं, और अगर हम इस दुनिया में अल्लाह की बात मानेंगे तो दुनिया की कामयाबी भी हासिल होगी, आखिरत की भी। अच्छी तरह से मेहनत करें, हर चीज़ दिल लगा कर पढ़ें। और इस वीडियो में जो मैं लिंक दे रही हूँ उनको ज़रूर देखें, आपको Trigraph और Digraphs जो अगला लेसन है उसे समझने में मदद मिलेगी। उम्मीद है आपने इस वीडियो को पसंद किया होगा। इसे like करें, इसे share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।